नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए हम इस वीडियो में सांख्यिकी के बारे में पढ़ लेते हैं, जिसको हम लोग अंग्रेजी में स्टैटिस्टिक्स भी कहते हैं। स्टैटिस्टिक्स या फिर हम कहें सांख्यिकी गणित की एक ऐसी शाखा है जिसमें हमारे पास बहुत सारी संख्यात्मक सूचना जो है उसका हम अध्ययन करते हैं। अब संख्यात्मक सूचना जो शब्द है वो सुनने में ऐसा लग रहा है कि शायद हमने इसके बारे में नहीं सुना, नहीं पढ़ा, बट असल में जीवन में ये संख्यात्मक सूचनाएँ हमको बार-बार मिलती रहती हैं। जैसे कि आप अगर न्यूज़पेपर उठा लें या न्यूज़ देखें या फिर स्टॉक मार्केट देखें या फिर किसी भी तरीके का कुछ भी आलेखीय निरूपण देखें सूचना का या आंकड़े देखें जिसमें सारणी में आपको आंकड़े दिए हों, ये सब कुछ ही सांख्यिकी के अंदर ही आएगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि सांख्यिकी के अध्ययन में सबसे पहला हमारे पास पद क्या आता है, प्राथमिक आंकड़े। मान लीजिए कि मुझे किसी एक गांव में जो भी परिवार हैं उन परिवारों में औसतन ये निकालना है कि हर घर में कितने बच्चे हैं, कि मतलब एक परिवार का एक बच्चा है या दो बच्चे हैं या तीन बच्चे हैं या चार बच्चे हैं। इस प्रकार से अगर मुझे किसी प्रकार की गणना करनी है और मैंने इसी बात को अपने ध्यान में रखते हुए घर से घर, कदम से कदम जाते हुए इस आंकड़ों को इकट्ठा किया। पहले घर में जाके पूछा, जी आपके घर में कितने बच्चे हैं, आप लोग की उम्र क्या है, इस प्रकार से मैंने प्रश्न किए और मैंने अपने पास एक खाते में इस सबको लिखा। तो उन खातों में जो मेरे पास आंकड़े होंगे, चूंकि मैंने अपने दिमाग में एक उद्देश्य रखते हुए इन आंकड़ों को इकट्ठा किया है और इसमें किसी भी तरीके की कोई भी अभी गणना नहीं करी है, कोई भी तरीके का मैनिपुलेशन नहीं किया है, तो हम इसे कहेंगे प्राथमिक आंकड़े।
अगर परिभाषा कहूँ तो वो आंकड़े जो स्वयं अन्वेषक मतलब जिसको चाहिए आंकड़े, उसने खुद अपने दिमाग में एक निश्चित उद्देश्य रखकर सूचनाओं को एकत्रित करे तो इस प्रकार के एकत्रित आंकड़ों को प्राथमिक आंकड़े कहा जाता। अब मान लीजिए कि कोई एक ऐसा गाँव है जिसमें स्वयं अन्वेषक के लिए जाना मुमकिन नहीं है। मान लीजिए कोई ऐसा गाँव है जहाँ पे कुछ भी, जैसे आजकल कोविड के दौरान अगर हम मान लें तो किसी लॉकडाउन की वजह से कोई मान लीजिए ऐसा गाँव है जिसमें अन्वेषक खुद जाकर के किसी प्रकार का एक निश्चित उद्देश्य लेकर के सूचनाओं को एकत्रित नहीं कर सकता। तो उसने क्या किया, उसने आ, जो राशन कार्ड हैं वहाँ के पूरे परिवारों के, उनका अध्ययन किया। उससे उसने निकाला कि अच्छा राशन कार्ड में नाम लिखा हुआ है परिवार के जनों का, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि एक परिवार में कितने बच्चे हैं। तो आप ये समझिए कि अन्वेषक ने जो इस बार सूचना इकट्ठा करी वो परिवारों से ना करके पहले किसी एक सूचना से इकट्ठा करी। मतलब जो सूचना इकट्ठा करी थी राशन कार्ड बनाने वाले व्यक्ति ने, उसकी सूचना को दोबारा प्रयोग किया गया। तो अब हमें जो आंकड़े मिलेंगे उन्हें हम सेकेंडरी डेटा अंग्रेजी में या फिर गौण आंकड़े कहते हैं। तो जब किसी स्रोत से जिसमें सूचना पहले से ही एकत्रित हो, आंकड़े प्राप्त किए गए हों, उन आंकड़ों को गौण आंकड़े या फिर सेकेंडरी डेटा कहा जाता है। तो आई होप ये बात आपको समझ में आ गई है कि प्राथमिक आंकड़े और गौण आंकड़ों में क्या अंतर है। ये अगर परीक्षा के दृष्टिकोण से मैं कहूँ तो जो बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं उनमें बहुत ज़रूरी है, और वैसे भी अगर आप इस सब्जेक्ट को देखें तो उसकी समझ के लिए तो ये बात समझना ज़रूरी है ही।